जय हिंद बच्चों, आज आपका कक्षा दस सामाजिक विज्ञान का पेपर था और आज के इस पेपर में आपने कितने नंबर का सॉल्व किया है ये हम फुल वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले चलते हैं। आपका जो पेपर कोड था वो था 825 ई एक्स। तो बच्चों सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट पर चलते हैं, टाइम को वेस्ट ना करते हुए। पहला देखिए क्वेश्चन था क्या कि निम्नलिखित नेताओं में से किसने एक गुप्त संगठन यंग इटली बनाया? तो बच्चों जो यंग इटली गुप्त संगठन बनाया था वो बच्चों बनाया था किसने? ज्यूसेपे म्योत्सी, या इन्हें कह सकते हैं जोसेफ मेजनी भी कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों हमारा है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसे अठारह सौ इकहत्तर में जर्मनी का प्रथम सम्राट घोषित किया गया था? तो बच्चों जो अठारह सौ इकहत्तर में जर्मनी का प्रथम सम्राट घोषित किया गया था वो थे कौन? विलियम द्वितीय। तो आंसर आपका हो जाएगा वी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्ड क्या है कि सत्रह सौ नवासी में फ्रांस में किस प्रकार का शासन था? तो सत्रह सौ नवासी में फ्रांस में जो शासन था बच्चों वो था कैसा? असीमित राजतंत्र। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा तीन का बी। चौथा देखिए क्या है, चौथा है ब्रिटेन में कॉर्न कानून समाप्त करने का क्या कारण था? तो बच्चों जो ब्रिटेन में कॉर्न कानून समाप्त करने का जो कारण था वो था कौन सा? वो था कॉर्न आयात पर नियंत्रण रखना। तो आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि 1944 में ब्रिटेन वुड्स सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो 1944 में जो ब्रिटेन वुड्स सम्मेलन आयोजित किया गया था वो बच्चों किया गया था किसमें? यूएसए यानी संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय संघ सूची में नहीं है? तो जो संघ सूची में जो विषय नहीं है वो है कौन सा? व्यापार को हम संघ सूची में शामिल नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, श्रीलंका में कौन सा बहुसंख्यक वर्ग है? तो बच्चों श्रीलंका में जो बहुसंख्यक वर्ग है वो बच्चों कौन सा है? वो है आपका सिंगली, क्योंकि बुद्ध के बाद सिंगली ही आते हैं सबसे ज्यादा श्रीलंका में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित देशों में कहाँ संघात्मक शासन नहीं है? तो बच्चों जो संघात्मक शासन नहीं है वो कहाँ नहीं है? वो है आपका, अगर देखा जाए तो, तो इसका जो बच्चों राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका क्या? संयुक्त राज्य अमेरिका में संघात्मक शासन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों हमारा है, महात्मा गांधी का विचार था। तो बच्चों जो महात्मा गांधी का जो विचार था वो ये था कि धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। तो राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा लोकतंत्र से संबंधित है? तो बच्चों लोकतंत्र से संबंधित है हमारा कौन सा? देखिए पारदर्शी शासन भी आता है, वैध शासन भी, उत्तरदायी शासन भी। तो राइट इसका आंसर हो जाएगा क्या? इनमें से सभी। तो राइट आंसर आपका ये हो जाएगा। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है कि नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सीढ़ीदार सोपानी खेती की जाती है? तो बच्चों ये उत्तराखंड में सीढ़ीदार हमेशा खेती की जाती है क्योंकि वहां पर पहाड़ी एरियाज है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में कौन सी रबी फसल है? तो बच्चों ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा पूछा है और सरल भी पूछा गया है। तो जो रबी की फ़सल है वो बच्चों कौन सी है? वो है बच्चों आपकी बताइए कि जो चना है, चना, ये आपकी रबी की फ़सल है और ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मोनोजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? तो मोनोजाइट रेत में बच्चों जो खनिज पाया जाता है वो पाया जाता है कौन सा? वो कोयला पाया जाता है। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है? तो बच्चों जो सीमेंट होता है वो चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए क्या है कि निम्नलिखित पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है? तो बच्चों जो भारत से बेहतर स्थिति है वो, वो है कौन सा? श्रीलंका जो है ना, मानव विकास के लिहाज से इस देश की स्थिति काफी बेहतर है। किससे? भारत से। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों देखते हैं, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है निम्नलिखित में कौन सा खनिज धात्विक है? तो बच्चों जो लोह अयस्क होता है वो आपका खनिज धात्विक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन रिक्त स्थान में सम्मिलित है। तो जो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या? प्रारंभिक क्षेत्रक। तो ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एंथ्रेसाइट का संबंध निम्नलिखित में से किस खनिज से है? तो एंथ्रेसाइट बच्चों ये कोयले की एक नस्ल का नाम है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा क्या? सी, क्योंकि <clears throat> चार प्रकार का कोयला पाया जाता है भारत में, तो ये एंथ्रेसाइट कोयले का ही संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वर्ष बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना की गई थी? तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा क्या? 1980। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन बच्चों है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चीज आपका क्वेश्चन है, सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों का वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस आधार पर निर्धारित किया जाता है? ये थोड़ा ना टफ क्वेश्चन था, पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बच्चों वो हो जाएगा क्या? उद्यमों के स्वामित्व के आधार पर। तो बच्चों राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए चलते हैं, नेक्स्ट आपका खंड बा, इसमें देखिए क्या पूछा गया था कि 18वीं शताब्दी के अंत में भारत से कपड़ा निर्यात में गिरावट क्यों आई, कोई दो कारण बताइए। तो आपने जो भी आंसर इसका किया हो, बेहतर है कि हमने इसमें एक वीडियो डाला था तो ये क्वेश्चन उसमें मैंने दिया था। नेक्स्ट अथवा में आप कर सकते थे क्या कि 19वीं शताब्दी के दौरान अंतर्राष्ट्रीय अर्थशास्त्रियों द्वारा बताए गए किन्हीं दो प्रवाहों को स्पष्ट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन दूसरा है, भारत में राजनीतिक क्षमता के विकेंद्रीकरण के पीछे क्या मूल सोच थी? अथवा में भारत में केंद्र और राज्य के बीच सत्ता के बंटवारे की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछा गया था कि एक संसाधन के रूप में मिट्टी के महत्व का उल्लेख करें तथा भारत में पाई जाने वाली किन्हीं दो प्रकार की मिट्टियों का वर्णन कीजिए। ये क्वेश्चन बच्चों बहुत ही इजी था और मैंने आपको बताया भी था वीडियो में। अथवा हम देखिए अभ्रक की उपयोगिता बताइए एवं भारत में इसके किन्हीं दो उत्पादक राज्यों का भी उल्लेख कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आय तथा प्रति व्यक्ति आय में विभेद कीजिए, देशों की स्थिति की तुलना के लिए इनमें कौन सी विधि बेहतर है? अथवा में पूछा था विदेशी व्यापार से आप क्या समझते हैं? विदेशी व्यापार को अनुकूल बनाने के लिए कोई दो सुझाव दीजिए। और नेक्स्ट वर्णनात्मक क्वेश्चनों में था, पहला क्वेश्चन सत्याग्रह का क्या अर्थ है? महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए किन्हीं तीन सत्याग्रह आंदोलन का विश्लेषण कीजिए। अथवा में था, असहयोग आंदोलन कब चलाया गया? इस आंदोलन के दो कारणों की विवेचना कीजिए। दो में इसको एक लॉन्ग आंसर आपको करना था। नेक्स्ट देखिए क्या कि भारतीय समाज में जाति प्रथा अभी भी प्रचलित है, इसके क्या कारण है? इसको समाप्त करने के कोई दो उपाय। अथवा में लॉन्ग आंसर कर सकते थे आप, भारत में महिलाओं के प्रति भेदभाव के तरीकों का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर सात है, गन्ने की खेती के लिए उपयुक्त भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन कीजिए तथा भारत में इसके किन्हीं तीन उत्पादक राज्यों का भी उल्लेख कीजिए। अथवा में भूषण से आप क्या समझते हैं, ये आपका बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, इस पर आपने शायद ही लिखा होगा। इसे रोकने के कोई चार उपाय बताइए। नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन, प्राथमिक एवं द्वितीयक क्षेत्रों की विशेषताओं की विवेचना कीजिए अथवा में असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों की समस्याओं की विवेचना कीजिए। और जो नौवां क्वेश्चन बच्चों है वो है आपका, देखिए मानचित्र संबंधी प्रश्न है। तो ये आपसे पूछे गए थे मानचित्र में भरने के लिए। तो देखिए यहाँ पर हम आपको बता रहे हैं कि वह स्थान जहाँ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सितंबर 1920 में हुआ था, तो वो बच्चों हुआ था कहाँ पर? वो हुआ था आपका कलकत्ता में। और कलकत्ता पड़ता है कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में, आपको दर्शाना था। नेक्स्ट है वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी ने नमक कानून तोड़ा, तो बच्चों वो तोड़ा था उन्होंने कहाँ? दांडी में। जो दांडी पड़ता है कहाँ? गुजरात में। तो गुजरात आपको नक्शे में दर्शाना था। वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग की घटना हुई, घटित हुई थी, तो बच्चों हुई थी कहाँ पर? अमृतसर में। अमृतसर बच्चे पड़ता है कहाँ पर? पंजाब में। नेक्स्ट है वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी का किसान सत्याग्रह आंदोलन हुआ था, तो वो बच्चों हुआ था चंपारण में। चंपारण पड़ता है कहाँ पर? बिहार में। नेक्स्ट है वह जिला जहाँ चौरी चौरा की घटना घटी, तो वो स्थान बच्चों था कौन सा? गोरखपुर। और गोरखपुर पड़ता है कहाँ? उत्तर प्रदेश में। फिर नेक्स्ट बच्चों देखिए बी, दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए। उत्तर प्रदेश की राजधानी नगर चिन्ह द्वारा नाम सहित। तो बच्चों आपको ये चिन्ह द्वारा दर्शाना था। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी का जो नगर वो क्या बच्चों? वो लखनऊ, आप अच्छी तरीके से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नर्मदा नदी पर एक बना बाँध चिन्ह द्वारा बताइए। तो जो नर्मदा नदी है उस पर बनाए कौन सा? बरगी बाँध। तो बरगी बाँध को आप इस चिन्ह द्वारा दर्शा सकते थे। फिर दक्षिण भारत की एक प्रमुख नदी चिन्ह द्वारा बताइए, तो गोदावरी बच्चों दक्षिण भारत की नदी, और उसे आप इस चिन्ह से दर्शा सकते थे। नेक्स्ट है भारत के किसी एक जूट उत्पादक राज्य चिन्ह द्वारा दर्शाइए नाम से। तो बच्चों पश्चिम बंगाल में आप दर्शा सकते थे, कई हैं इसके चाहे जूट उत्पादक के राज्य। नेक्स्ट है भारत का कोई एक परमाणु ऊर्जा केंद्र बच्चों दर्शाना था आपको, तो ऊर्जा परमाणु केंद्र जो है आपका है जैसे तारापुर। तो बच्चों ये जो क्वेश्चन नंबर नौ है बाद में ये केवल दृष्टिबाधित परीक्षा के लिए था, ये आपको करना नहीं था, ये सिर्फ ओनली नेत्रहीन बच्चों के लिए था। तो बच्चों देखिए आज का जो पेपर है मैंने आपको बड़ी बारीकी से समझाया। और बच्चों अगर आपका, आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, और ये भी बताएँ कि आपने के क्वेश्चन कितने सही हुए हैं। बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।